अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, सो कैसे हो आप सब। अगर आपको लाइफ टाइम के लिए free hosting and domain चाहिए सो then ये वीडियो आपके लिए है। आपको बिल्कुल फ्री में लाइफ टाइम के लिए Hosting एंड Domain मिलेगा। इस free hosting में आप WordPress को इंस्टॉल कर सकते हो या अगर आपके पास कोई कस्टम स्क्रिप्ट है तो आप उसको भी लाइव कर सकते हो, बट मेन WordPress है। सो अगर आप WordPress पर एक ब्लॉग क्रिएट करना चाहते हो तो उसके लिए ये जो free hosting है ये बेस्ट है। एंड आपको पता है एक बिगनर के लिए स्टार्टिंग में Hosting परचेस करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि उनके पास इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं होती। सो अगर आप भी एक बिगनर हो एंड WordPress पर एक ब्लॉग क्रिएट करना चाहते हो तो उसके लिए ये जो free hosting है भाई ये बेस्ट है। या अगर आप ऑटो ब्लॉगिंग करना चाहते हो तो भाई उसके लिए भी ये free hosting बेस्ट है, आप इस पर ऑटो ब्लॉगिंग भी कर सकते हो। नाउ ये free hosting आपको कैसे मिलेगा, कैसे आप इसमें WordPress को इंस्टॉल कर सकते हो, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। जस्ट आप इस वीडियो को कंप्लीट देखो। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने नेमचिप का एक पेज ओपन किया है। Hosting आपको यहाँ से नहीं मिलेगा, जस्ट मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ कि भाई यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टार्टिंग में आपको जो है वन ईयर के लिए अगर आप एक best hosting परचेज करना चाहते हो तो आप GoDaddy, Namecheap and Hostinger पे जाके देख सकते हो। बल्कि नेमचिप का तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं थर्टी डॉलर में आपको मिल रहा है वन ईयर के लिए। ये best hosting होता है और इसमें जो आपको टेन जी बी का एस एस डी मिलती है स्टोरेज, ठीक है, और पचास हज़ार विजिटर्स, ये इन लोगों का कहना है कि, कि इतना जो है आपका ये Hosting यहाँ पे मैनेज कर सकता है। नाउ ये free hosting आपको कैसे मिलेगा, तो भाई इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है, आप सिंपल उस लिंक पर क्लिक करो तो आप इस वेबसाइट पर आ जाओगे, pro pre host dot com. Now अगर आप लोगों ने पहले से सर्च किया हुआ है free hosting के बारे में तो आपको ये वेबसाइट पहले से मिला होगा। एंड ये मैंने इसलिए आप लोगों के साथ शेयर किया because ये मैंने खुद यूज़ किया है, इसकी जो Hosting है वो बेस्ट है। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि भाई ये लोग आपको फ्री में Hosting क्यों दे रहे हैं, ये भी मैं आपको बताऊंगा। जस्ट आप वीडियो को कंप्लीट देखो। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अनलिमिटेड डिस्क स्पेस मिलेगा। नाउ इसका तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकता क्योंकि मैंने इतना काम नहीं किया है, बट हाँ मैंने एक ऑटो ब्लॉगिंग यहाँ पे ऑटो ब्लॉग को सेटअप किया हुआ है और अब तक जो है उस पर 9000 प्लस आर्टिकल्स हो चुके हैं। वेबसाइट बिल्कुल ओके है, कोई भी मतलब आज तक जो वेबसाइट है वो डाउन नहीं हुआ है, तो बिल्कुल जो है आप इसको यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। एंड आपका जो सी पैनल है वो भी बिल्कुल भाई ईजी टू अंडरस्टैंड है, आपको बिल्कुल जो है मसला नहीं आएगा, ईजिली आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद free pro pre host dot com पर आने के बाद आपको यहाँ पर एक अकाउंट क्रिएट करना है। अकाउंट कैसे क्रिएट करना है, आपको रजिस्टर नाउ पे क्लिक करना है। यहाँ पर मैं अपना एक ईमेल जो है कॉपी कर लेता हूँ और सिंपल यहाँ पर मैं एक अकाउंट क्रिएट करूँगा, ठीक है। यहाँ से मैं एक ईमेल ले लेता हूँ। नाउ यहाँ पर आपको अपना ईमेल एड्रेस दे देना है, ठीक है।
एंड नीचे जो है आपको यहाँ पर एक पासवर्ड क्रिएट करना है। तो यहाँ पर मैं एक पासवर्ड दे देता हूँ। एंड पासवर्ड देने के बाद आपको सिंपल जो है यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर लोगे तो आपने जो ईमेल यहाँ पर दिया हुआ है उस ईमेल पर आपको एक ईमेल आ जाएगा, ठीक है। उसमें आपको क्या करना है कि अपने अकाउंट को आपने एक्टिवेट करना है। तो यहाँ पर मैं वेट कर लेता हूँ और मुझे जैसे ही ईमेल आएगा तो मैं आपको ईमेल दिखा देता हूँ। ओके, सो आप यहाँ पर देख सकते हो जैसे ही आप रजिस्टर नाउ पे क्लिक कर लोगे तो आपको जो है कुछ इस तरीके से शो करेगा कि हमने आपको जो है एक ईमेल सेंड किया है, वो आपने देखना है। तो यहाँ पर आपको आना है। यहाँ पर अगर आपको इनबॉक्स में ईमेल नहीं मिलता, ये बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम होता है, ये मेन पॉइंट है। यहाँ पर आपने या तो स्पैम फोल्डर चेक कर लेना है या आपने जो है यहाँ पे ट्रैश फोल्डर, इन तीनों फोल्डर्स में आपको जो है मिल जाएगा। मेरे पास यहाँ पर इनबॉक्स में आया हुआ है, ठीक है। मैं सिंपल जो है एक्टिवेट अकाउंट पर क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही मैं एक्टिवेट अकाउंट पर क्लिक करूँगा, भाई मेरे पास इंटरनेट का मसला है इसलिए मैं वीडियो को स्टॉप करके अगेन यहाँ पर रन करता हूँ। तो यहाँ पे देखें एक्टिवेट हो चुका है मेरा अकाउंट। अब ये रीडायरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और रीडायरेक्ट होकर यहाँ पर मेरे सामने कुछ इस तरीके से ये पेज आ गया। अब आपने अगेन यहाँ पे क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे ही आप क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक कर लोगे तो कुछ इस तरीके से आपके सामने जो है क्रिएट न्यू वेबसाइट का ऑप्शन आ जाएगा। नाउ स्टार्टिंग में मैंने कहा था कि भाई आपको Free Hosting एंड Domain मिलेगा, तो यहाँ पर आपको एक free domain भी मिलता है। बट डोमेन अगर आपने ब्लॉगर को यूज़ किया है तो ब्लॉगर में जो आपको free domain मिलता है डॉट ब्लॉग सपोर्ट, यहाँ पर आपको डोमेन मिलता है लाइव ब्लॉग 365.com, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर अगर मैं लगा देता हूँ अपना नाम, यहाँ पर मैं यहाँ पे लगाता हूँ शाहजी, तो ये कुछ इस तरीके का होगा शाहजी। ये देखें नीचे यहाँ पर दिखा रहा है Shaji dot live blog three sixty five dot com, ठीक है। कुछ इस तरीके से मेरे ब्लॉग जो है ये मेरे ब्लॉग का एड्रेस होगा। अगर आपके पास कस्टम डोमेन है, यानी कि अगर आप ऑटो ब्लॉगिंग करना चाहते हो या आप कोई और ट्रिक यूज़ करना चाहते हो, बहुत सारे लोग हैं भाई ट्रिकी लोग हैं वो कि मतलब Free Hosting के पीछे रहते हैं। तो यहाँ पर जो है भाई मेरे पास बैटरी भी ख़त्म होने वाली है। तो यहाँ पे जो है भाई अगर आपके पास .Com Domain है तो आपने सिंपल क्या करना है कि यहाँ पर आपको कस्टम डोमेन सेलेक्ट करना है, ठीक है। और जहाँ पर भी आपका डोमेन पड़ा हुआ है, गोडैडी में है, नेम चिप में है, या जहाँ पर भी आपका डोमेन है भाई आपने सिंपल जो है डोमेन को यहाँ पे इंटर कर देना है। जैसे मैं यहाँ पे करता हूँ डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट और यहाँ पर मैं करता हूँ शाहजी डॉट कॉम। एंड आपने क्या करना है कि ये जो आपको यहाँ पर कस्टम नेम सर्वर्स, इनके जो नेम सर्वर्स नज़र आ रहे हैं, ये नेम सर्वर्स आपको सिंपल ये नेम सर्वर्स ऐड करने हैं उस डोमेन में, ठीक है। अब सबसे पहले तो यहाँ पर भाई मैं अपने रिकॉर्डिंग को यहाँ पे स्टॉप कर लेता हूँ और लैपटॉप को मैं चार्ज पे लगा के आपको अगेन दिखा देता हूँ, ठीक है। तरीके से जो है आप अपना कस्टम डोमेन यहाँ पर ऐड कर सकते हो। सिंपल आप यहाँ पर ये जो आपको नेम सर्वर्स नजर आ रहे हैं आप इनको कॉपी करके गोडैडी पर आपका डोमेन है, नेम चिप पर है, जहां पर भी है वहां पर आप जस्ट नेम सर्वर्स को चेंज कर लो। कैसे करोगे भाई, सिंपल आप यूट्यूब पर देख सकते हैं। अगर मैं उसका भी बताऊंगा यहाँ पर आपको तो बहुत ज़्यादा ये वीडियो लंबी हो जाएगी, ठीक है। आप वो देख सकते हैं कि कैसे नेम सर्वर्स चेंज करते हैं। तो जैसे आप नेम सर्वर्स चेंज कर लोगे और जैसे यहाँ पर आप क्लिक कर लोगे तो आपका जो वेबसाइट है, होस्टिंग है, वो यहाँ पे रेडी हो जाएगा पाँच से दस मिनट में। मैं यहाँ पर प्री ब्लॉग को सिलेक्ट करूँगा, ठीक है। free domain को मैंने सेलेक्ट कर दिया क्योंकि मैं आपका free domain का ही बताऊंगा, ठीक है। और उसके बाद मैं सिंपल जो है यहाँ पर क्लिक करता हूँ, ये जो आपको बटन नजर आ रहा है इस पर मैंने क्लिक कर दिया। और क्लिक करने के बाद अब क्या होगा कि आपको भाई एक ईमेल आ जाएगा कि हम आपकी वेबसाइट को आपको रेडी करके दे रहे हैं, ठीक है। तो आपको जो है पाँच से दस मिनट लगेंगे और उसके बाद जो आपकी वेबसाइट है ये देखिए आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पर शो करेगा। वन स्लैश थ्री जो आपको नजर आ रहा है, ये जैसे ही थ्री स्लैश थ्री हो जाएगा तो आपकी जो वेबसाइट है वो यहाँ पर लाइव हो जाएगी। अब आगे कैसे होगा, मैं आपको एक भी आपका पॉइंट जो है मैं यहाँ पे मिस नहीं करूँगा ताकि बाद में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। अब यहाँ पर जो है भाई इसमें क्योंकि टाइम लगेगा तो ये मैं आपको नहीं दिखाऊंगा, आपने जस्ट अपने ईमेल को रिफ्रेश करके चेक करना होगा, आपको यहाँ पर ईमेल आ जाएगा। या इसी तरीके से आप वेबसाइट को यहाँ पे लाइव रखो, मतलब ऑन रखो, तो आपको जो है यहाँ पर इनकी तरफ से दो ईमेल्स आ जाएंगे कि आपकी वेबसाइट जो है वो रेडी है। अब यहाँ पर मेरे पास ऑलरेडी एक रेडी वेबसाइट है तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये जो आपको कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा है, लोडिंग यहाँ पे हो रहा है, जबकि यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे यहाँ पे आप बिल्कुल लाइव दिखा रहे हैं, ठीक है। और मैंने यहाँ पे क्या नाम रखा हुआ था, Naveed Shah dot live blog three sixty five dot com. तो ये मेरी वेबसाइट का यहाँ पे एड्रेस है, बाय डिफॉल्ट ये एड्रेस इन लोगों ने क्रिएट किया हुआ है। अब मैं क्या करूंगा, ये देखिए congratulation your account is active now, now you can get to work, ठीक है। अब आप WordPress इंस्टॉल कर सकते हो। अब WordPress आपको कैसे इंस्टॉल करना है, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ मैनेज पर, ठीक है। और मैनेज पर क्लिक करने के बाद भाई यहाँ पे आपको ये जो कंट्रोल पैनल नजर आ रहा है ना, ये आपका कंट्रोल पैनल है। आपने सिंपल इस पर क्लिक करना है, आप इसको सी पैनल भी कह सकते हैं, ठीक है। तो कंट्रोल पैनल पर क्लिक करने के बाद ये रिडायरेक्टिंग हो रही है यहाँ पे, ठीक है। मेरा जो कंट्रोल पैनल है वो यहाँ पे आ, हो जाएगा। यहाँ पर आपने मैं सेंड एनी वे पे क्लिक करता हूँ, भाई प्री होस्टिंग है तो आपको कुछ चीज़ें जो है यहाँ पर आ, <laughs> मतलब स्टार्टिंग में आपको मसला हो सकता है। तो ये विस्टा पैनल के नाम से जो है आपके सामने एक पैनल ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी चीज़ें अनलिमिटेड नज़र आ रहा है। मतलब आप सब डोमेन ऐड कर सकते हो इसमें, मतलब आप डोमेन्स ऐड ऐड करके जितने आप लाइव करना चाहो उतने आप कर सकते हो भाई, कोई भी लिमिट नहीं है। एंड मैं अगेन आपको कह रहा हूँ, वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा भी कि क्या ये आपको मतलब पर्सनल वेबसाइट के लिए आपको यूज़ करना चाहिए या फिर नहीं। नाउ मैं यहाँ पे स्क्रॉल करता हूँ, आपको करना ये है कि यहाँ पर अगर आप आप अदर डोमेन ऐड करना चाहते हो तो वो आप एड ऑन डोमेन पे क्लिक करके कर सकते हो, बट इसका मैं अभी आपको नहीं बताऊंगा। अभी हम यहाँ पर WordPress को देखकर इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम WordPress को देख लेते हैं भाई कहाँ पे है। ये जो आपको नजर आ रहा है सॉफ्टवेयर के सेक्शन में, आपने इस पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आगे जो है आपको बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स मिल जाएंगे। WordPress है, WordPress के अलावा और भी बहुत सारे हैं। ये जूमला, इनको मैं यूज़ मैं मुझे नहीं पता इनके बारे में, PHP B भी है। तो यहाँ पर हमारे काम का क्या है, WordPress है। तो मैं क्या करता हूँ, WordPress को इंस्टॉल करता हूँ। तो मैंने WordPress पे क्लिक कर दिया। अब WordPress पर क्लिक करते ही यहाँ पर जो है भाई सेटअप आ चुका है। अगर आपने एक ब्लॉगर पर प्री ब्लॉग क्रिएट किया है तो सेम ये उसी तरीके का आपको यहाँ पर एक ब्लॉग क्रिएट करना है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं सेलेक्ट करूँगा भाई H T T P S W W dot, ठीक है। और उसके बाद भाई इसको मैं जो है थोड़ा सा, तो ये देखिए यहाँ पे कह रहे हैं कि भाई आपका S S L certificate activated नहीं है। तो एस एस एल सर्टिफिकेट का भी मैं आपको बता दूंगा कि वो कैसे करेंगे। अभी के लिए हमने वेबसाइट को क्रिएट करना है। तो भाई आगे आपको क्या करना है, आपको अपने ब्लॉग का यहाँ पर नेम दे देना है। तो मेरे ब्लॉग का नेम होगा, यहाँ पर मैं दे देता हूँ भाई, ये नेम होगा मेरे ब्लॉग का, ठीक है। ये मेरे ब्लॉग का नेम हो गया। उसके बाद ये मेरे ब्लॉग का यूज़र नेम होगा, ठीक है। तो यूज़र नेम मैं दे देता हूँ यूज़र, मैं ऐसे ही लिख देता हूँ यूज़र। उसके बाद पासवर्ड क्या होगा, तो पासवर्ड मैं रख देता हूँ भाई, आप भी इसको लॉगिन कर सकते हो, वीडियो देखने के बाद आप लॉगिन कर देना। तो ये मैं पासवर्ड दे देता हूँ, ठीक है। ये मैंने पासवर्ड दे दिया और इसको मैं ज़रा कॉपी भी कर लेता हूँ क्योंकि मैं जल्दी भूल जाता हूँ। तो ये मैंने WordPress दे, अपना पासवर्ड दे दिया और डिस्क्रिप्शन में मैं लिख देता हूँ इट्स ऑल अबाउट, या कुछ भी मैं लिख देता हूँ ऑल अबाउट टेक, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख इट्स ऑल अबाउट जॉब्स ये लिख देता हूँ, ठीक है। ये मैंने लिख दिया jobs, it's all about jobs. और उसके बाद जो है यहाँ पर भाई हमने एडमिन का एडमिन ईमेल देना है, ठीक है। तो उसका भी भाई यहाँ पे ये बाय डिफ़ॉल्ट आ चुका है, तो हम इसको ही रहने देंगे। और अब आपने क्या करना है कि भाई सिंपल आपने क्लिक कर देना है इंस्टॉल पे, और भाई बूम, यहाँ पर जो हमारा WordPress है वो बिल्कुल फ्री में ब्लॉग हमारा क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। अगर कोई हो कुछ हो ना गया तो हो जाएगा, ठीक है, अल्लाह खैर करे। तो यहाँ पे ये चेकिंग हो रही है और हमारा जो यहाँ पे WordPress है वो सक्सेसफुल यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। थोड़ा सा वेट करते हैं और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, तो आप यहाँ पर देख सकते हो ब्लॉग क्रिएट हो चुका है, लेकिन ये वो वाला ब्लॉग नहीं है। मैंने यहाँ पर एक मिस्टेक किया था, तो आपको ये मिस्टेक नहीं करना है। मैंने यहाँ पर स्टार्टिंग में H T T P S select किया था, एंड क्योंकि यहाँ पर आपको एस एस एल नहीं मिलता है तो आप स्टार्टिंग में H T T P S select नहीं कर सकते। तो ये आपको ध्यान रखना है कि स्टार्टिंग में जो है आपको ब्लॉग यानी कि WordPress इंस्टॉल करते वक्त आपको एच टी टी पी सेलेक्ट करना है। मैं आपको अभी दिखा दूंगा कि कैसे करना है, ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसको मिस करोगे तो भाई फिर आपका ब्लॉग यहाँ पर इस तरीके से एक्सेस नहीं होगा। एंड ये जो एसएसएल का मसला है ये हम बाद में कर सकते हैं, यानी कि बाद में हम इसको रीडायरेक्ट कर सकते हैं। तो अब मेरा जो ब्लॉग है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। ये मेरे ब्लॉग का एड्रेस है, मेन एड्रेस, ठीक है। ये आप देख सकते हैं ब्लॉग यहाँ पे नजर आ रहा है, लेकिन नॉट सिक्योर दिखा रहा है। इसका भी मैं आपको समझा दूंगा कि आपको एसएसएल फ्री में कहाँ से मिलेगा, ठीक है। एंड यहाँ पे जो है मैं आ, अपना जो मेरा एडमिन लिंक है वो ये वाला लिंक है, यानी कि इसके थ्रू मैं अपने WordPress को एक्सेस कर सकता हूँ, अपने WordPress को लॉग इन कर सकता हूँ। ये देखिए ये मेरा WordPress है। अब यहाँ पर आप बहुत सारे प्लगइन्स ऐड कर सकते हो, थीम्स ऐड कर सकते हो, ये आपका थीम्स का सेक्शन है। और यहाँ पर आप पोस्ट कर सकते हो, कर सकते हो जैसे आप ब्लॉगर पर करते हो, तो सेम भाई आपका जो ब्लॉग है बिल्कुल फ्री में यहाँ पर जो है वो लाइव हो चुका है। अब आपने, मैंने जो यहाँ पर मिस्टेक किया था उसको मैं आपको बता देता हूँ। तो भाई आपको यहाँ पर इंस्टॉल करते वक्त मैं यहाँ पे अगेन आपको इंस्टॉल करके दिखा देता हूँ, ठीक है। इसको मैं आ, ओवरव्यू पे जाता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर मैं इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। ज़रा अगेन मैं यहाँ पे जो मेरा कंट्रोल पैनल है उसको ओपन करके आपको मैं दिखा देता हूँ, क्योंकि भाई ये मेन है। अगर आप ये मिस्टेक करोगे तो फिर भाई आपको आप, आप मुझे कमेंट करोगे कि भाई नहीं हुआ, मसला आ गया, वेबसाइट एक्सेस नहीं हो रहा। तो उसका जो मेन प्रॉब्लम होता है वो ये होता है कि इंस्टॉल करते वक्त आपको एच टी टी पी सेलेक्ट करना है, आपको H T T P S select नहीं करना है, वरना आपको यहाँ पे मसला आएगा, ठीक है। सो मैंने यहाँ पर मिस्टेक किया था, यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया था एच टी टी पी एस, जबकि आपको H T T P S select नहीं करना है, आपको एच टी टी पी सेलेक्ट करना है। ये जो आपका एस एस एल का मसला है ये बाद में आप रिडायरेक्ट कर सकते हो अपने डोमेन को, उसका भी मैं आपको एक फुल वीडियो बना के आपको दिखा दूंगा कि भाई एस एस एल आपको कहाँ से मिलेगा फ्री में। आप एस एस एल भी फ्री में लेके ना अपनी वेबसाइट को सिक्योर कर सकते हो। बाकी भाई बिल्कुल सिंपल है, आप अनलिमिटेड वेबसाइट बना सकते हो, और भी बहुत सारे वेबसाइट है इस वेबसाइट की तरह जो आपको फ्री में होस्टिंग प्रोवाइड करते हैं, लेकिन इनकी जो होस्टिंग है वो थोड़ा सा फास्ट है। मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ तो आप भी इसको थोड़ा सा यूज़ कर सकते हो, सीख सकते हो। मेन बात जो मैं आपको फाइनल बात बताऊंगा वो ये है कि आप अगर एक पर्सनल वेबसाइट बनाना चाहते हो, मतलब लाइफ टाइम के लिए आपने सोचा हुआ है कि भाई मैं एक वेबसाइट बनाना चाहता हूँ जिस पे लाइफ टाइम काम करूँगा, उससे अर्निंग करूँगा, तो उसके लिए आप इसको यूज़ ना करें। फिर आप इन्वेस्टमेंट करके एक अच्छी सी होस्टिंग लो, नेमचिप से ले सकते हो या गोडैडी से ले सकते हो। लेकिन अगर आपको ऑटो ब्लॉगिंग करनी है या आपको सीखना है या कोई और ट्रिक है आपके पास उसके लिए आपको यूज़ करना है, तो फिर ये होस्टिंग बेस्ट है, आप इसको यूज़ कर सकते हो। लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये मिस्टेक आपको नहीं करना है जो मिस्टेक मैंने किया था, वरना आपकी वेबसाइट फिर यहाँ पे एक्सेस नहीं होगा। अगर आप चाहते हो कि भाई एसएसएल का बता दो, जो कि मैं हंड्रेड परसेंट बताऊंगा ही, लेकिन फिर भी आप मुझे कमेंट कर सकते हो। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो आप लाइक कर देना, क्योंकि मैंने तीन चार दफ़ा इस वीडियो को रिकॉर्ड किया और किसी रीज़न की वजह से भाई बार बार ये वीडियो जो है वो ख़राब हो जाती है। तो इस बार जो वीडियो है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुकी है। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, ज़रूर मुझे कमेंट करना अगर आपको एस एस एल भी चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।